नमस्कार दोस्तों, कोल गैसिफिकेशन को लेकर बजट 2024 में बड़ा ऐलान, इन दो पीएसयू स्टॉक पर रखें नज़र। दोस्तों, इस बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। बजट 2024 में सरकार ने कोल गैसिफिकेशन को लेकर बड़ा ऐलान किया है। 2030 तक 100 टन कोल गैसिफिकेशन की क्षमता स्थापित करने का लक्ष्य रखा गया है। इसका सबसे ज़्यादा फायदा COAL INDIA और BHEL को होगा। पीएसयू स्टॉक अंतरिम बजट पेश करते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कोल गैसिफिकेशन को लेकर बड़ा ऐलान किया है। वर्ष 2030 तक 100 टन कोल गैसिफिकेशन की क्षमता स्थापित करने का लक्ष्य सरकार ने रखा है। यह गैसिफिकेशन परियोजनाओं को प्रोत्साहन की दिशा में उठाया जाने वाला कदम है। सरकार ने इस ऐलान का सबसे ज़्यादा फायदा COAL INDIA और BHEL को होगा। इस समय COAL INDIA का शेयर चार सौ छह रुपये के स्तर पर और BHEL दो सौ पच्चीस रुपये के स्तर पर कारोबार कर रहा है। सरकार ने हाल में ही कोयला और लिग्नाइट गैसिफिकेशन परियोजनाओं को बढ़ावा देने के लिए वित्तीय मदद के तौर पर 8,500 करोड़ रुपए के परिव्यय को मंजूरी दे दी है। इसके साथ ही सरकार ने तेरह हज़ार बावन दशमलव आठ एक करोड़ रुपए के निवेश पर COAL INDIA और गेल के बीच में एक ज्वाइंट वेंचर लगाकर एसएनजी सिंथेटिक प्राकृतिक गैस बनाने की मंजूरी दी है। इसके साथ ही COAL INDIA और BHEL के बीच ग्यारह हज़ार सात सौ बेरासी दशमलव जीरो पाँच करोड़ रुपए का एक ज्वाइंट वेंचर के जरिए अमोनियम नाइट्रेट परियोजना लगाने की भी मंजूरी दे दी है। एफडीआई का ज़बरदस्त इनफ्लो आया है। यह फैसला इस लिहाज से अहम है कि यह उन रसायनों के आयात को कम करने में मदद करता है जिन्हें कोयला गैसिफिकेशन के माध्यम से हासिल किया जा सकता है। अपने बजट भाषण में निर्मला सीतारमन ने कहा कि भारत को 2014 से अब तक पाँच सौ छियानवे अरब डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्त हुआ है, जो 2024 और 2014 के बीच के आय प्रवाह से दुगना है। उन्होंने कहा कि सरकार ने देश में जलीय कृषि को बढ़ावा देने के लिए ब्लू इकोनॉमी 2.0 पहल को भी शुरू करेगी।